Welcome to new lesson. इस लेसन में हम एक वीडियो ऐड बनाएंगे जिसमें हम टारगेटिंग करेंगे बेस्ड ऑन प्लेसमेंट। मतलब हम वो videos डिसाइड करेंगे जिनके ऊपर हमारी ऐड आनी चाहिए, राइट। तो सबसे पहले सपोज करो आपको एक वीडियो है, सपोज करो मैंने यहाँ पे देख सकते हो आप google पे मैंने सर्च मारा है प्रोटीन पाउडर, राइट। अब ये देखो व्हाट इंडियन नहीं प्रोटीन सप्लीमेंट्स, या फिर अगर मैं यहाँ पे सर्च मारूं बेस्ट प्रोटीन पाउडर, राइट। अब देखो यहाँ पे ऐड आ रही है, why is whey the best among all, है ना। अब ये मुझे पता है किस चीज से रिलेटेड है, प्रोटीन से रिलेटेड। ये कौन देखेगा अगेन, जो कि इंटरेस्टेड हो बॉडी बिल्डिंग में या प्रोटीन लेने में। तो सपोज करो मैं इस वीडियो के ऊपर ऐड दिखाना चाहता हूं और ऐसी ही 10-15 videos हैं जिनके ऊपर मैं ऐड दिखाना चाहता हूं, तो ये मैं कर सकता हूं थ्रू प्लेसमेंट सिलेक्शन। तो यही काम हम आज करने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी है। तो जो भी आपका business है, आपको क्या करना है, आपको उससे रिलेटेड कंटेंट ढूंढना है यूट्यूब के ऊपर, ठीक है। आपको यह देखना है कि जो आपकी टारगेट मार्केट है वो कौन सी videos देख रही होगी, वो क्या कंटेंट देख रही होगी, और उन्हीं videos के ऊपर, उसी कंटेंट के ऊपर आप अपनी ऐड दिखा सकते हो, राइट। तो वो कंटेंट पकड़ो और सिंपल उसके ऊपर आप ऐड दिखा दो, ठीक है, जिसे हम कहते हैं ads बाय प्लेसमेंट। वही हमें काम आज करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सिंपल मैं गया कैंपेन्स, मैंने किया new campaign, create a campaign without a goal, then मैंने लिया वीडियो, और ये भी मेरी इन स्ट्रीम एड है तो मैं इसको भी लूंगा कस्टम वीडियो कैंपेन, और देन मैं करूंगा कंटिन्यू, और देन मैं यहाँ पे भी कैंपेन का नाम लिख दूंगा। तो सपोज मैं लिख देता हूं प्रोटीन और अंडरस्कोर प्लेसमेंट, है ना। देन ये मैक्सिमम, अब देखो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो सीपीवी, एक व्यू के पैसे दे सकते हो, या सीपीएम। तो इन स्ट्रीम है तो हम पैसे देंगे बाय सीपीएम, और यहाँ पे हम डेली ले लेंगे। सपोज मैं खर्च करना चाहता हूँ डेली 500, नेटवर्क मैं ले लूंगा सिंपल यूट्यूब videos, लैंग्वेज मैं ऐसे रहने दूंगा, लोकेशन इंडिया ठीक है, इन्वेंट्री स्टैंडर्ड ठीक है, एक्सक्लूडेड कुछ है नहीं, सेलेक्टिव ऑप्टिमाइजेशन, तो मैं जो भी मेरा गोल है वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। तो सपोज करो ये है गोल मेरा एनालिटिक्स वाला जो मैंने इंपोर्ट किया है, इसको मैंने कर लिया सेव। डिवाइसेस, तो सपोज करो मैं टीवी पे नहीं दिखाना चाहता तो टीवी मैंने यहां से हटा दिया, फ्रीक्वेंसी कैपिंग मैं छोड़ देता हूं, एड शेड्यूल ऑल डे रहेगा, और इसको मैं ले लेता हूं प्लेसमेंट। डेमोग्राफिक सपोज मैं 18 से 24 वालों को नहीं दिखाना चाहता तो उन्हें मैंने अनचेक कर दिया। ऑडियंसेस का मुझे कुछ करना नहीं, कीवर्ड्स मुझे कुछ करना नहीं, टॉपिक मुझे कुछ करना नहीं, क्योंकि ये ऐड मैं चला रहा हूं प्लेसमेंट। तो मैं आऊंगा अब सिंपल प्लेसमेंट, है ना। अब सपोज करो मुझे इस वीडियो पे ऐड दिखानी है, तो ये वीडियो मैंने किया सेलेक्ट और यहां पे किया मैंने पेस्ट।
बहुत ही सिंपल, वीडियो सेलेक्ट किया और वीडियो को पेस्ट किया। अब यहाँ चले जाओ व्यू टू वीडियोस, अब यहाँ पे आ नहीं रही तो एक काम करो, आ, इसको रन करो और स्किप करो और यहाँ से एक बार फिर से लेते हैं कॉपी वीडियो यूआरएल, ये आ गई। अब इसको कर लिया हमने सेलेक्ट, बिल्कुल सिंपल, राइट। अब थोड़ा आगे बढ़ो, अब ये देखो ये भी बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड है, ठीक है। तो सपोज मैं इस वीडियो पे भी ऐड दिखाना चाहता हूँ, तो अगेन मैंने यूआरएल कॉपी किया वीडियो का, यहाँ पे आया और इसको किया पेस्ट और इसको किया सेलेक्ट। अभी मेरी ऐड बस इन दो वीडियोस पे दिखेगी, है ना। और देखो नीचे और ऐड आ रही होंगी, top ten high protein food, high protein food दो हज़ार अठारह, है ना। और ये देखो वजन बढ़ाएं और home made protein shake, no whey protein, gym trainer, if you buy optimum nutrition then you have. अभी देखो ये भी प्रोटीन से रिलेटेड है और इसे करो कॉपी वीडियो यूआरएल, इसको करो सेलेक्ट और इस पे भी हमारी ऐड दिखाएगी, ठीक है। ऐसे ही और देख लो, pre and post workout meal. अब देखो ये वर्कआउट मील से रिलेटेड है, मतलब अगेन इसमें भी प्रोटीन वगैरह की बात होगी, तो मैं इस पे भी ऐड दिखा देता हूं, ठीक है। तो ऐसे जितनी मेरे को वीडियोस मिलेंगी वो सारी वीडियोस मैं यहाँ पे डाल दूंगा और उन वीडियोस के ऊपर मैं ऐड दिखाऊंगा। आप यहाँ देख सकते हो कि वीकली मेरी ऐड को कितने इंप्रेशन मिलेंगे, दस हजार, राइट। तो अब होगा क्या, कोई भी सपोज इस वीडियो को देखने जाएगा तो इस वीडियो के स्टार्टिंग में या बीच में मेरी ऐड आ जाएगी झट से, जिसे कि वो इन, जिसे कि वो स्किप कर सकता है, राइट। अब ये ads एकदम हाईली टारगेटेड है। ये हाईली टारगेटेड क्यों है? क्योंकि अगेन ये वीडियोस कौन लोग देखेंगे, ये वीडियोस वही लोग देखेंगे जो कि प्रोटीन में इंटरेस्ट रखते हैं, और तो कोई देखेगा नहीं, राइट। तो एकदम टारगेटेड ads हैं जो कि ये इन लोगों को दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वो वीडियो सेलेक्ट करनी है, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना, राइट। अगर आप कोई चैनल सेलेक्ट करना चाहते हो, सपोज मैं पंघाल फिटनेस चैनल ही सेलेक्ट करना चाहता हूं, तो मैंने ये क्लिक किया और ये मैंने चैनल का यूआरएल कॉपी किया और मैं आया यूट्यूब चैनल के अंदर और यहां से मैंने डाल दिया और ये ले लिया पंघाल फिटनेस। अब पंघाल फिटनेस के चैनल पे जितनी वीडियोस हैं उस पे मेरी ऐड आएगी। अब देखो मंथली इंप्रेशन, वीकली इंप्रेशन कितना हो गया, एक लाख बीस हजार इंप्रेशन आ सकते हैं मेरे चैनल, ठीक है। बहुत ही सिंपल। सीपीएम आप कितने पैसे देना चाहते हो हजार लोगों को ऐड दिखाने के लिए, तो सपोज मैंने कर दिया दो सौ ठीक है। टॉप कंटेंट बिड एडजस्टमेंट जैसे हमने बात की थी पॉपुलर कंटेंट के लिए, सेम मैं दस परसेंट ज्यादा देना चाहता हूँ। देन आपको यहाँ पे ऐड क्रिएट करनी है, तो आप अपनी चैनल पे जाओगे और जो आप video as a ad run करना चाहते हो आपको वो वीडियो लेनी है और वो यहाँ पे पेस्ट करनी है, ठीक है। और ये इनस्ट्रीम ऐड है तो ये मैंने ले लिया इनस्ट्रीम, और यहाँ पे मैंने अपने चैनल का डालना है यूआरएल, यहाँ पे चैनल का मुझे डालना है यूआरएल, तो ये मैंने डाल दिया यूआरएल और इसको कर दिया मैंने H T T P S. Call to action ले लेते हैं, से मैंने ले लिया बाय नाउ और यहाँ पे लिख देता हूं मैं बेस्ट प्रोटीन और ऐड छोड़ देते हैं और यहां से कर देते हैं क्रिएट कैंपेन। तो आपने देखा कितने आसान तरीके से मैंने कैंपेन बना लिया, राइट। तो आपको करना क्या है इसमें, आपको जितनी videos हैं जो कि आपके बिजनेस से रिलेटेड है, जो कि आपकी टारगेट ऑडियंस देखती होगी, वो videos की आपको लिस्ट बनानी है और देन वो सारी videos प्लेसमेंट के अंदर आपको डाल देनी है और वहां से वो सारी कहां कहां आपकी, वहां वहां जो जो वीडियो आप लोगे वहां वहां आपकी एड यूट्यूब दिखाएगा, ठीक है जी। बहुत ही बहुत ही आसान और इससे बहुत ही ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। क्यों अच्छे रिजल्ट्स आते हैं? क्योंकि एकदम टारगेटेड एड है, उन्हीं लोगों को एड दिख रही है जो वाकई में आपके बिजनेस में इंटरेस्टेड है, फालतू लोगों को आपकी एड नहीं दिखेगी, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप इस एड की प्रैक्टिस कर रहे हो, पूरी लिस्ट बना रहे हो, देन आप उन लोगों को ये एड दिखा रहे हो, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.